Who called you or whom called you? Whom did you call? Who did you call? किसमें कौन सा आएगा? This is so confusing. क्या हूँ अपिंकी इतनी परिशान क्यों है? मैं बढ़ी confused हूँ. Confused? पर क्यों? मैं इतनी देर से ये फिलप्स करने के कोशिश कर रहे हूँ. पर मुझे समझ में निया रहा किसमें आएगा क्या, हूँ और हूम, ओ फिलप्स, बता क्या फिल करना है, I will help you, ओके फर्स्ट वन, डाश कॉल्ड यू, हूँ कॉल्ड यू, नेक्स्ट, डाश दिड्यू कॉल, हूम दिड्यू कॉल, अरे वा, तूनो तू बढ़े आराम से कर लिया, अब मुझे बताये तूने किया कैसे, जिस क्वेश्चन का आंसर सब्जेक्ट होगा, वहाँ हूँ आएगा, अर जिस क्वेश्चन का आंसर अब्जेक्ट होगा, वहाँ हूम आएगा, मतलब, मुझे कुछ समझ में नहीं आया, ओके वईट, लेट मी एक्स्पें दिस तो यू इन डीटेल, और मेक्शॉर कुछ भी मिस मत करियो, हलो लवली पीपल, आयम प्रियांका चौधरी और वल्कम टू मै चैनल, जैसा कि आपने अभी देखा, यह हू और हूम में बहुत कंफ्यूजन हो जाती है, और आइगेस आपको भी हुई है, वेल, इस हू और हूम का कंफ्यूजन, इस विडियो के दुरूप पक्का क्लियर हो जाएगा, I guarantee, Before understanding this, फहले यह समझना होगा, कि यह सबजेक्ट और आबजेक्ट क्या है, यह हू और हूम का कनेक्शन, अक्चुली सबजेक्ट और आबजेक्ट से है, Well, let's understand, किसी भी सेंटेंस में सबजेक्ट क्या होता है, सबजेक्ट वो परसन है, जिसके बारे में सेंटेंस में बात हो रही है, Means, सबजेक्ट किसी भी सेंटेंस में दूर आफ दी अक्शन होता है, जो सेंटेंस में काम करता है, For example, अगर मैं कहूं I speak English, इस sentence में subject क्या है? subject है I, मैं बोलती हूँ, sentence में door of the action कौन है? मैं, तो I इस sentence में subject है, next example, he talks to me, इस sentence में, what is the subject, इस sentence में subject है he, he इस sentence में बोलता है, बात करता है, तो door of the action हुआ, he, subject means करता, Now, let's understand object क्या होता है, object वो person है, जो information को receive करता है, for example, he gave the chocolate to him, अब इस sentence में उसने chocolate उसको दी, तो chocolate किसने receive करी? Him, him इस sentence में हुआ object, another example, Rita helps me, इस sentence में help कौन करती है, Rita, तो Rita इस sentence में है subject, किसकी help करती है, me, so me हुआ sentence में object, I hope अभी आपको ये clear हो चुका है कि sentence में subject and object होता क्या है, well, subject sentences में most of the time sentence के आगे आते हैं, वो कुछ ऐसे होते हैं, He, she, it, name भी हो सकता है, they भी हो सकता है, we भी हो सकता है, and object किसे sentences में कुछ ऐसे होते हैं, him, her, them, us, like these, so अगर आपको sentences में कुछ ऐसा नज़र आता है, तो वो हुए object, Well, now let's understand, कि ये who और whom actually काम कैसे करते हैं, sentences में, well, अगर आपका question है, who asked this question to you, कि आपसे ये question किसने पूछा, right, अब आप confused हैं कि यहां who आएगा, कि whom आएगा, आप कोशिश करिए पहले sentence का answer दीजिए, answer आप कैसे देंगे, कि मैंने ये question आपसे पूछा, या उसने ये question आपसे पूछा, तो आपका answer आएगा कुछ, I asked this question to you, या अब बोलेंगे, he asked this question to you, तो answer जो आ रहा है, वो या तो I होगा, या he होगा, या she होगा, या they होगा, वो कुछ भी हो सकता है, पर वो एक subjective answer होगा, इस situation में sentence में आएगा, who, so who asked this question to you, in simple, अगर आपके sentence में, he, she, name, या फिर, they आता है, तो आप इसको replace कर सकते हैं, who से, तो सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि जो आप question पूछ रहे हैं, उसका answer subject है या object है, let's see another example, who called you, means आपको किस ने call किया, अगर आप answer दें, तो answer कुछ ऐसे होगा, he called you, she called you, और रमन called you, something like this, तो आपने जब he, she, रमन यूज किया, तो ये सभी subjective pronouns थे, या noun थे, तो ऐसे situation में आपको, who use करना होगा, let's take another example, अगर sentence हुआ, whom did you invite at the party, अब इस sentence में आप answer देंगे, तो क्या होगा answer, I invited him at the party, I invited her at the party, कि मैंने उसे invite किया, मैंने उस लड़की को invite किया, him और her, तो जब आपका answer him और her में आता है, ये answer हुआ, objective pronoun, इस situation में आप use करेंगे, whom, let's have a next example, whom did you see at the park, कि आपने पार्क में किसको देखा, तो आप answer ऐसे देंगे कुछ, कि मैंने पार्क में उसको देखा, मैंने पार्क में उन सक को देखा, something like this, तो answer होगा कुछ आपका, her, him, them, something like this, तो आपका sentence कुछ ऐसे होगा, I saw him at the park, I saw her at the park, I saw them at the park, right, so answer में आपके आ रहा है, objective pronoun, him, her, और them, so it is clearly understood कि इस sentence में आना चाहिए था, whom, well, now let's practice, so here is the sentence for you to practice, dash ate the chocolate, अब आप बताएए इसमें हू आएगा या हूम, the right answer is, who ate the chocolate, means chocolate किसने खाया, तो आप answer देंगे, he ate the chocolate, she ate the chocolate, और सिया ate the chocolate, तो ऐसा कुछ answer आया, it means आपने subject answer दिया, right, subjective pronoun, noun या noun में answer दिया, तो यहाँ पर आएगा, who ate the chocolate, किसने खाया, well, next one, to dash, did you give the gift, अब इसका answer आप कैसे करेंगे, कि आपने gift किसको दिया, right, तो आपका answer होगा, कि मैंने gift उसको दिया, मैंने gift अपनी friend को दिया, मैंने gift किसी को दिया, means आपका जो answer है, वो objective form में होगा, I gave the gift to him, I gave the gift to her, और I gave the gift to my friend, last में answer आता है आपका, that is object, इस situation में आपको यूज करना है, इस sentence में, whom, to whom did you give the gift, आपने gift किसको दिया, तो इस sentence में आएगा, whom, next one, dash is coming to the party tonight, try to fill up the blank with whom or whom, right answer is, who, who is coming at the party tonight, nice try, next one, to dash should I address this letter, so answer कुछ ऐसा आएगा, I should address this letter to him, to her, to them, something like this, so the right answer is, to whom should I address this letter, next one, dash is responsible for this mess, कि इस mess के लिए, जो यहां पर कच्छडा फैलाया है, जो सारी चीज़े इधर के उदर फैला दी हैं, इसके लिए कौन responsible है, अब यहां पर आप क्या फिल करेंगी, who और whom, इसका answer देने के आप कोशिश करेंगे, तो answer हैगा कुछ ऐसा, कि he is responsible, or she is responsible, or I am responsible for this mess, something like this, answer होगा आपका subjective noun or pronoun, so in this situation, आप यूज करते हैं, हो, so the right option is, हो is responsible for this mess, I hope now there is no more confusion between हो and whom, if you really like this video and found it useful, do not forget to give it a big thumbs up, subscribe to my channel and share this video with your friends and relatives, thank you for watching, I will see you in the next video, till then, bye bye, take care. झाल